हाँ जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं organicchemistry का फिफ्थ क्वेश्चन करना, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास एल्कीन गिवन है, इस एल्कीन में आपने ओजोन और वाटर डाला, ठीक है, तो कंपाउंड ए का फॉर्मेशन होता है। फर्दर इस कंपाउंड में आप अमोनिया इंट्रोड्यूस करते हैं तो कंपाउंड बी बनता है। Then इस जो भी कंपाउंड बना उसको आप हीट कर देते हैं तो कंपाउंड सी बनता है। इस हीटेड कंपाउंड को आप बी आर टू के एच के साथ रिएक्शन कराते हैं और फिर हीट भी कर देते हैं तो कंपाउंड डी का फॉर्मेशन हो जाता है। तो आप बताइए ए बी सी डी क्या है, ठीक है। तो स्टार्ट ही कर लेते हैं। तो आपके पास जो एल्कीन है और ओजोन है, तो हमें पता है ओजोनोलिसिस होगा। ओजोनोलिसिस में करते क्या थे, इसको ऐसे कट मारते थे और जहाँ जहाँ डबल बॉन्ड था वहाँ पे ओ आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपके पास ये दो कंपाउंड है, ये दोनों कंपाउंड सेम ही है अगर ध्यान से देखा जाए तो, है ना। दोनों कंपाउंड का नाम क्या होगा, इथेनल वन टू, अरे aldehyde ही है, देख लो भैया ये ये है, ठीक है, ये ये है, ठीक है, ये हो गया वन टू, इसका क्या नाम हो जाएगा, इथेनल। क्लियर इतनी बात, ठीक है। तो ये बन जाता, लेकिन आपने तो जिंक यूज़ ही नहीं किया। अच्छा ये क्या चीज़ थी, ध्यान से सुनना। ओजोनोलिसिस दो टाइप की होती है, एक होता है रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, एक होता है ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस। रिडक्टिव ओजोनोलिसिस में आप यहाँ पे जिंक यूज़ करते हो, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में जिंक आप यूज़ नहीं करते हो। तो अगर आपने ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस कराया है तो ये जो aldehyde यहाँ बना है ये यहाँ रुकेगा नहीं, ये फर्दर ऑक्सीडाइज हो जाएगा और फर्दर ऑक्सीडाइज होकर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, carboxylic एसिड में। अब ये सारा तामझाम कैसे होता है एक बार देख लेते हैं, ठीक है। देखिए देखिए ये काम तो हो जाता है, ऑक्सीडेटिव हो चाहे रिडक्टिव हो, ठीक है, ये काम हो गया, दोनों केस में हो जाता है। आगे बात ये आती है कि और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, और साथ में एक चीज़ ये भी होती रहती है क्योंकि ओजोन एक तरीके का oxidizingagents की तरह काम करता है और ये नेसेंट ऑक्सीजन रिलीज़ करता है। ये जो नेसेंट ऑक्सीजन है ये वाटर को ऑक्सीडाइज करता है और एच टू ओ टू में कन्वर्ट कर देता है। ये एच टू ओ टू क्या है, एक तरह का oxidizingagent भी है और रिड्यूसिंग एजेंट भी है। ये हाइड्रोजन परऑक्साइड है बेसिकली, है कि नहीं। अब यहाँ पर ये oxidizingagents की तरह काम करेगा। अब इस बंदे को जो भी कंपाउंड जिसका ऑक्सीडेशन हो सकता है उसको ऑक्सीडाइज करने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पर मेरे को मिलता है इथेनॉल, तो इथेनॉल को ये मतलब देखता है तो उसको क्या कर देता है, ऑक्सीडाइज कर देता है। किस तरीके से ऑक्सीडाइज कर देता है, इथेनॉल का इथेनॉइक एसिड में कन्वर्जन कर देता है, ठीक है, मतलब फर्दर ऑक्सीडेशन कर देता है, aldehyde से carboxylic एसिड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है।
अगर मान लीजिए आपने जिंक यूज़ नहीं किया था तो ये काम होने वाला था, ये सब जो भी मैंने किया यहाँ पर, ठीक है। लेकिन अगर आपने जिंक यूज़ किया तो जिंक यहाँ पर क्या कहेगा, भैया मेरे को ऑक्सीडाइज़ करना, तो इसको ऑक्सीडाइज़ कर देता है, तो इसका ध्यान पूरा इसकी तरफ चला जाता है, ये बेचारा बच जाता है। तो जब आप जिंक यूज़ करते हो तो आपको यहीं तक रिएक्शन को रोकना होता है, लेकिन आपने जिंक यूज़ नहीं किया तो ये हाइड्रोजन परऑक्साइड इस एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर दिया, मतलब कर देता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि जिंक यूज़ नहीं किया है तो क्या बनाना है यहाँ पे, यहाँ पे कोई कार्बोक्सिलिक एसिड ही बनेगा, ठीक है। तो देखिए, और वो आपको पता भी चल गया कौन सा कार्बोक्सिलिक एसिड है, इथेनोइक एसिड ही तो है, ठीक है। ये जो एल्डिहाइड बना इसका इथेनोइक एसिड ही तो बना ना आपको, ठीक है। तो ये बन गया आपका इथेनोइक एसिड। इसका मतलब ए आपका इथेनोइक एसिड है। अब ए में आपने अमोनिया डाला है, अमोनिया तो बेस है और इथेनोइक एसिड आपका ए है, तो यहाँ पर एसिड बेस रिएक्शन हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। जब आप अमोनिया डालोगे तो यहाँ पर एसिड बेस रिएक्शन होगा और क्या बनेगा, ये बन जाएगा। और ये क्या है, ये है अमोनियम एसीटेट। क्या नाम है इसका, अमोनियम एसीटेट। देखिए ये जो इथेनोइक एसिड बना इसका नाम एसिटिक एसिड भी है, ठीक है। तो एच हट जाता है तो एट वर्ड यूज़ कर दिया जाता है, तो क्या हो जाता है, एसीटेट। तो वैसे क्या नाम है इसका, अमोनियम एसीटेट। अच्छा ये सॉल्ट है, है ना, कैटायन एनायन आ गया ना। अब भी आपका सॉल्ट बन गया। अभी इस सॉल्ट को आपको हीट करते हैं, हीट करोगे तो भैया पानी निकलेगा, ठीक है। तो पानी निकलेगा तो बनेगा क्या, पानी निकलेगा तो बनेगा अमाइड, ठीक है। क्या बनेगा, अमाइड। देखिए पानी कैसे निकल गया, यहाँ से दो हाइड्रोजन निकालिए तो दो बचे और एक ऑक्सीजन यहाँ से निकाल दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका अमाइड का फॉर्मेशन हो गया। तो सी आपका कोई अमाइड था, ठीक है। कौन सा अमाइड है, अच्छा इसका नाम पूछो तो क्या बताओगे, वन टू इथेनामाइड, ठीक है। चलिए अब आगे की कहानी ये है कि इस B R two Q H को देख कर कुछ आपको याद आना चाहिए। ये है होफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन का रिएजेंट, ठीक है। इस रिएजेंट का यूज़ आप अमाइड के साथ करते हो और इस रिएक्शन में होता क्या है, नाम में ही था ना डिग्रेडेशन, तो डिग्रेड कर देता है। किसको डिग्रेड कर देता है, ये जो सी और ओ बॉन्ड है ना इसको हटा देता है ये, और ये जो कार्बन और ये जो एन था इसको जोड़ देता है। एक बार मैं इसको रफ कर रहा हूँ, थोड़ा अच्छी तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि आपके पास ये था ना इथेनामाइड, अरे ये यही है, सेम है ये भाई, ये सब आना चाहिए ना रे, ठीक है। ये दोनों सेम है, ठीक है। इसको आपने क्या डाला, B R two Q H के साथ रिएक्ट करा दिया, इसमें आपने क्या डाला, B R two Q H और हीट भी कर दिया। तो होफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन की ये रिएजेंट्स हैं। इसमें क्या होता है, ये वाला पार्ट हट जाता है और इसके साथ आप बॉन्ड बना देते हैं, तो बनेगा क्या कंपाउंड, ये, ठीक है। इस तरीके से आपका ये हो गया, सॉरी सॉरी सॉरी, ये हो गया आपका मिथेनामीन। तो डी आपका ये होना था, ठीक है। इसकी थोड़ी और प्रैक्टिस करें क्या, देखिए मान लीजिए आपके पास ये वाला अमाइड होता, और बी are to के एच डाल देते तो क्या बनाते हैं बताइए, क्या बनाते हैं? क्लम्प करना है बस, मतलब इसको हटाना है और इसको जोड़ देना है, ठीक है। तो ये आपका बन जाता है साइक्लोहेक्सेनामीन, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। मान लीजिए कुछ इस तरीके से होता तो, अरे तो भी आपको यही करना है, ठीक है। आ रही ना बात समझ में? तो इस तरीके से और लीजिए, जैसे कि ये दिया जाए बेंजीन कार्बामाइड दे रखा हो और इसमें अपने बी are to के एच डाल रखा हो, ठीक है। ये सब प्योर प्रैक्टिस है, आपको आना चाहिए सब। रिएजेंट दिखे पागल हो जाना है बिल्कुल। ये रिएजेंट दिखे तो समझ जाना हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन, इसको हटा देना बस और इसको चिपका देना है, ये बन गया आपका एनिलीन, ठीक है। चलिए thank you.